सो गाइस आज आलू दम यानी आलू का एक न्यू रेसिपी बताएँगे। ये आलू दम हटकर बनाएँगे। तो ये आलू को पहले आप चम्मच से ऐसे से आप कर लीजिए छेद छेद, ताकि मसाला इसके अंदर चल जाए। तो देखिए हम सारा आलू को कर लिए। यहाँ पर कढ़ाई में तेल हम ऑलरेडी डाल चुके थे पहले, थोड़ा सा और हम तेल को मिक्स इसमें किए हैं। तो चलिए इसमें हम मिर्चा पाउडर देंगे, थोड़ा सा मिर्चा पाउडर आप लोग को देना है, ज़्यादा नहीं देना है, थोड़ा सा मिर्चा पाउडर। तो मिर्चा पाउडर हम ऐड कर दिए गाइस, देख सकते हैं। अब इसमें हमको आलू ऐड करना, जो आलू हम छीले थे वो ऐड कर दिए। इसे अच्छा से तल लेना है ताकि हल्का ब्राउन कर लेना है। तो चलिए इसे हम ब्राउन कर लेते हैं वैसे दो मिनट तक। तो चलिए एक मिक्सी के जार है, इसमें देखिए टमाटर आपको डालना है, यानी पेस्ट बनाना है। टमाटर ले रही है यहाँ पर, देख सकते हो तीन पीस मेरे पास टमाटर था। यहाँ पर देखिए लहसुन लिए हैं, चार कलियाँ लहसुन हम छील लिए थे। और इसमें हम हरा मिर्चा ऐड करेंगे, दो पीस तीन पीस हम हरा मिर्चा इसमें ऐड करेंगे गाइस, देख सकते हैं बहुत स्वादिष्ट बनेगा। अब इसे हमको पेस्ट बनाना है, यहाँ अदरक हम डाल दिए हैं थोड़ा सा, इसमें हमको पेस्ट बना देना है टमाटर का पेस्ट। तो चलिए ऑलरेडी हम टमाटर का पेस्ट बन गया है, देख सकते हैं। यहाँ पर प्याज रखा हुआ है, धनिया का पत्ता रखा हुआ है। तो चलिए हम कढ़ाई को ओर चलते हैं। देखिए गाइस कितना अच्छा ब्राउन हो गया, भुंजा गया है, तो देख सकते हैं तेल भी छोड़ दिया, लाल लाल आलू भुंजा के तैयार हो गया। तो चलिए इसे एक प्लेट में हम निकाल लिए। चलिए ये है तेल है, इसमें अब ऐड करना है जीरा। तो जीरा को हम थोड़ा सा ब्राउन होने देते हैं, जीरा को हम ऐड कर, इसमें दो पीस चटपत्ता ऐड करना है, इसमें खड़ा गरम मसाला ऐड करना है, दो पीस मिर्चा ऐड करना है, दो पीस इसमें इलायची और एक पीस लौंग, इन सारा गरम मसाला थोड़ा थोड़ा ऐड कर दीजिए। ऐसे जो जल जाता है तो इसमें प्याज ऐड कर दीजिए, कटा हुआ जो तीन पीस हम प्याज काटे थे वो ऐड कर दीजिए। इसे प्याज को ऐड करते से भूंजिए, थोड़ा सा हल्का ब्राउन हो जाए। तो चलिए गाइस इसे भून लेते हैं। इसमें हमको दो चम्मच नमक ऐड कर देना, अपना स्वाद अनुसार नमक। नमक से मिर्ची प्याज गल जाता है। चलिए हम दो चम्मच हम ऐड कर दिए अपना अनुसार। इसी तरह से अच्छा तरीका से इसको भून लेना है, देख सकते हैं भुंजा रहा है गैस आप लोग का। इसमें आप मसाला डालेंगे, हल्दी, मिर्चा पाउडर और हल्दी पाउडर इसमें डालें, जीरा पाउडर और धनिया, देखिए धनिया पाउडर, थोड़ा थोड़ा सारा गुंडी का मसाला हम इसमें ऐड कर दिए। ये देखिए गरम मसाला पाउडर सब ऊपर से भी हमको ऐड करना है। तो चलिए इसे मसाला को हम ऐड कर दिए। इसमें अब जो भी ऐड करना है मसाला डाल दिए। अब इसमें टमाटर जो हम पेस्ट बनाए थे वो ऐड कर देते हैं। इसे अच्छा तरीका से हमको भून लेना है ताकि तेल छूट जाए। तो देख सकते हैं गाइस इसमें थोड़ा सा मिक्स हम दही किए हैं, आप लोग पास दही नहीं है तो ऐसे ही बना सकते हैं। थोड़ा दही हम डालें। अब इसे देखिए गाइस कितना अच्छा लुक लग रहा है, थोड़ा सा भाप आगे में आ गया है, देख सकते हैं तेल चारों पट्टी से छूट गया, कितना अच्छा लुक लग रहा है देखने में। तो चलिए इसे अच्छा से भून लेते हैं। भुंजा गया है तेल, इसमें सारों मसाला को ऐड कर दिया। अब इसमें हम ऐड कर जो भूंजे थे वो आलू वो ऐड कर दिए गाइस, ये देख सकते हैं लाजवाब लग रहा है। अब इसे आलू के साथ भी भून गया, तेल तो ऑलरेडी पहले से छूटल था।
अब इसे थोड़ा सा भून कर और दो मिनट कस्तूरी मेथी ऊपर से ऐड कर दीजिए आप, ताकि इससे स्वाद आ जाए। अब इसमें पानी हम ऐड कर दें अपना स्वाद अनुसार तो हम पानी को भी ऐड कर दिए और दो से तीन मिनट तक इसे रखते हैं ताकि इसे अच्छा से मसाला गाढ़ा हो जाए, झोर गाढ़ा हो जाए। तो चलिए ऊपर से हम धनिया पत्ता को भी ऐड कर दिए ये देख सकते हैं दो मिनट तक धनिया के पत्ता को हम ऐड कर दिए गाइस, आप लोग का देखते होंगे। अब इसे ऊपर से थोड़ा चुटकी भर गरम मसाला दे दीजिए ताकि गरम मसाला का स्वाद आ जाए। देख सकते हैं लुक कितना अच्छा, इसे हम तोप दिए। अब देखिए उघार रहे हैं गाइस, वाह कितना अच्छा लग रहा है। थोड़ा भाप के सामने आ रहा है कैमरा के सामने, तो देख सकते हैं कितना अच्छा लुक लग रहा है गाइस। पूरा लाल लाल हो गया ये आलू दम भाई, यूनिक आलू दम है। देख सकते हैं गाइस कितना अच्छा लुक, कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। अच्छा लगा वीडियो को लाइक सब्सक्राइब माई चैनल को। Bye, take care.